सो गाइस आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से without phone number, without email address and without password अपना ओल्ड Facebook Account Recover कर सकते हैं। यानी कि आपका एक Facebook Account था, आपको ये याद नहीं है कि वो मैंने किस नंबर पर क्रिएट किया था, आपको ये भी याद नहीं है कि वो मैंने किस ईमेल पर क्रिएट किया था और आपको उसका पासवर्ड भी याद नहीं है, तो आप किस तरह से उसको अपने मोबाइल में लॉगिन करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपने जस्ट क्या करना है कि अपने मोबाइल को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल में फेसबुक या फेसबुक लाइट जो भी है आपने उसको ओपन करना है। तो मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपने जिस भी आईडी को लॉगिन किया होगा आपने उसको लॉग आउट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आता है। अब दोस्तों ये वाली मेरी एक आईडी है, लेकिन इसके अलावा मेरी एक और आईडी है जिसका मैं पासवर्ड भी भूल गया हूँ, फ़ोन नंबर भी भूल गया हूँ और ईमेल एड्रेस भी भूल गया हूँ। उसको मैं पता करूँगा कि वो कहाँ है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप log in into another account पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर तो यह कहते हैं कि आप ईमेल एड्रेस डालें या फ़ोन नंबर डालें फिर ही आपकी आईडी रिकवर होगी। लेकिन दोस्तों अगर आप बैक की तरफ आते हैं और नीचे एक ऑप्शन है फाइंड your account, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आप पहली बार आपको यही कहेंगे कि फोन नंबर डालें फिर हम आपको सर्च कर देंगे। लेकिन आपने क्या करना है, नीचे की तरफ ऑप्शन है सर्च बाय your email और नेम इंस्टेड, आपने इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये आपको कहेंगे कि यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस डालें या फिर अपना फुल नेम डालें। तो आपने अपना फुल नेम डालना है, जिस यानी कि आपको नेम तो कम से कम याद होना चाहिए ना अपनी आईडी रिकवर करने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं वो वाला नेम डाल देता हूँ जो मैंने जिस आईडी को मैं रिकवर करना चाहता हूँ या जिसका मैं फ़ोन नंबर भूल गया हूँ, वो यह है जुनैद खान। अब इसके बाद यहाँ पर मैं सर्च के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। अब आपके सामने काफ़ी सारी बड़ी लिस्ट आ जाएगी जिसके अंदर काफ़ी सारे जुनैद खान होंगे। अब इसके अंदर से आपने ढूंढना है। कभी कभी तो क्या होता है कि आप पहले या दूसरे नंबर पर या पहली लिस्ट में आपका नेम आ जाता है, लेकिन अगर आपका नेम इस लिस्ट में नहीं आता है तो आपने I am not in the list पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि अगर आप सही नेम लिखेंगे तो इसी में आ जाएगा। देखिए मेरा इसमें आ गया जुनैद खान, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर अब टू यानी कि दो चीज़ें होंगी। पहली चीज़ ये है कि अगर आपके मोबाइल में फेसबुक का कैची डाटा सेव है तो आपको जस्ट यहाँ पर कहा जाएगा कि कंटिन्यू एज जुनैद, इस पर क्लिक करना है। अगर दोस्तों वो सेव नहीं है तो आपके सामने आपका नंबर लाया जाएगा जिसमें सारे डॉट्स होंगे यानी कि स्टार होंगे, एंड वाले सिर्फ दो से तीन वर्ड्स आपको नजर आ रहे होंगे उस नंबर के। अब वो एंड वाले अगर दो से तीन वर्ड्स वाला नंबर आपके पास है तो आप अपने Facebook Account को रिकवर कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकेंगे। अगर कैची डाटा हुआ तो आपने यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अगर वो वाला नंबर है यानी कि वो जिस पर एंड पे वो तीन वर्ड्स हैं तो आपने कंटिन्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद जो वो नंबर होगा उस पर कोड आएगा, वो कोड आपने डालना है, यहीं पर आएगा। और उसके बाद वो कोड डालने के बाद आपको कहेंगे कि न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लें। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू एज जुनैद पर क्लिक करता हूँ। ये कह रहे हैं कि न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लें क्योंकि मेरे मोबाइल में कैची डाटा सेव है।